If theta is an acute angle and sin theta equal to cos theta, find the value of two tan square theta plus sin square theta minus one. तो हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो दो तरीके से हम इसका आंसर फाइंड कर सकते हैं। पहला मेथड है कि sine theta equal to cos theta दिया हुआ है, तो ये अपना साइन थीटा और इधर है अपना cosθ. तो बहुत साइड के अंदर हम लोग डिवाइड कर देंगे cosθ से, इधर भी हमने डिवाइड कर दिया cosθ से और इधर भी हमने डिवाइड कर दिया cosθ से। अब sine theta upon cos theta अपने पास क्या हो जाता है, टेन थीटा, और cosθ से cosθ डिवाइड हो गया, वन आ जाएगा यहाँ पे। तो टेन थीटा इक्वल टू, अब टेन के अंदर किसकी वैल्यू वन होती है, तो इसको वन की जगह हम लोग हम यहाँ पर टेन फोर्टी फाइव डिग्री लिख सकते हैं। तो tan theta equal to one की जगह हमने लिख लिया टेन फोर्टी फाइव। इसी को यूज क्यों किया, क्योंकि ताकि दोनों तरफ कंपेयर कर सकें। अब tan theta equal to tan forty five है, इसका मतलब थीटा आपस में इक्वल हो जाएगा, कंपेयर करने पर थीटा इक्वल टू कितना आ जाएगा, फोर्टी फाइव डिग्री। तो इस तरीके से थीटा फाइंड कर लिया तो इसकी वैल्यू हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। Two into tan square theta को टेन थीटा का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं, एक ही बात है। तो यहाँ पर थीटा की जगह फोर्टी फाइव लिखेंगे तो यहाँ पर आ गया अपने पास टेन फोर्टी फाइव डिग्री, तो इसका स्क्वायर आ जाएगा। इसी तरीके से साइन फोर्टी फाइव डिग्री इसका स्क्वायर आ गया माइनस वन। तो यहाँ से इनको सॉल्व कर लेते हैं टू इंटू, अब टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होती है, वन, वन का स्क्वायर, साइन फोर्टी फाइव की value one upon root two और इसका स्क्वायर माइनस वन। तो वन का स्क्वायर वन हो गया, मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो टू आ जाएगा। इधर सॉल्व करेंगे वन का स्क्वायर वन हो गया, रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो टू आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। तो यहाँ पर टू में से वन माइनस करेंगे तो वन आ जाएगा, प्लस में वन अपॉन टू, तो इसको सॉल्व करने पर आ गया three upon two, one and half कितना हो गया थ्री अपॉन टू। तो ये तो अपना हो गया फर्स्ट मेथड। दूसरे मेथड के लिए हमें कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के बारे में पता होना चाहिए। तो जैसे कि हमने सीखा है कि साइन जो थर्टी डिग्री है वो इक्वल होता है कॉस सिक्सटी डिग्री के। साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है अपने पास वन अपॉन टू, और कॉस सिक्सटी की वैल्यू भी कितनी होती है वन अपॉन टू। तो इस तरीके से कुछ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के इनके पास रूल्स हैं। जैसे कि मैं साइन थीटा को क्या लिख सकता हूँ, कॉस नाइन्टी माइनस थीटा। जैसे कि थीटा की जगह थर्टी डिग्री लिखेंगे तो साइन थर्टी डिग्री, और यहाँ पे थर्टी लिखेंगे तो नाइन्टी माइनस थर्टी कितना आ जाएगा सिक्सटी डिग्री। तो इनकी वैल्यू इक्वल होती है। इसी तरीके से cosθ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, साइन नाइन्टी माइनस थीटा। मान लीजिए यहाँ पर मैं सिक्सटी डिग्री लिखूंगा तो sixty minus ninety minus sixty कितना आ जाएगा थर्टी डिग्री। तो इस तरीके से कुछ रूल्स हैं साइन को कॉस में, और डायरेक्ट याद रखने के लिए इन दोनों का सम हमेशा नाइन्टी डिग्री होगा। थर्टी और सिक्सटी कितना होता है नाइन्टी, इनको प्लस करोगे तो भी कितना आएगा नाइन्टी। तो इस तरीके से याद रखना है। टेन कोट के अंदर भी इसी तरीके से होता है, सेक कोसेक के अंदर इसी तरीके से। तो इन्हीं को यूज करके इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो सेकेंड मेथड अपना हमारे पास है साइन थीटा इक्वल था cosθ के। तो आप लोग चाहें तो साइन थीटा की जगह वैल्यू पुट करते हैं या cosθ, दोनों को सेम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के अंदर लिखना है। जैसे कि ऊपर हमने सॉल्व किया वन की जगह टेन फोर्टी फाइव लिखा, तो यहाँ पर मेरे पास है साइन थीटा इक्वल टू, तो मैं cosθ को क्या लिख सकता हूँ, साइन नाइन्टी माइनस कॉस की जगह लिख सकते हैं साइन नाइन्टी माइनस थीटा। अब दोनों इक्वल हैं, साइन के फंक्शन के अकॉर्डिंग सॉल्व हो रहे हैं, तो थीटा की वैल्यू आपस में क्या होगी, इक्वल होगी। तो यहाँ से कंपेयर करने पर थीटा आपस में इक्वल हो गया नाइन्टी माइनस थीटा के, तो माइनस थीटा को इधर ले आएंगे तो थीटा प्लस थीटा आ जाएगा इक्वल टू नाइन्टी डिग्री। तो यहाँ पर ये आ गया two theta equal to ninety degree. तो यहाँ से थीटा इक्वल टू कितना आ जाएगा, नाइन्टी डिग्री अपॉन टू, जो किया जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री। तो इस तरीके से हमने इसको सॉल्व कर लिया। और फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू जैसे कि पहले हमने वैल्यू पुट की थी उसी तरीके से वापस से हमें वैल्यू पुट करनी है, सेम टू सेम ये का यही तरीका रहेगा, वही थ्री अपॉन टू अपना आंसर आ जाएगा। तो दोनों मेथड से किसी से भी हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद आप लोगों को अच्छे से ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.